नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। हमारा आज का विषय है हिंदी की संवैधानिक स्थिति। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे संविधान में हिंदी भाषा संबंधी उपबंध। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। दोस्तों, इससे पहले हमने राजभाषा के बारे में पढ़ लिया था कि राजभाषा क्या होती है और भारत की जो राजभाषा है वो क्या है, हिंदी है। तो आज हम बात करेंगे कि राजभाषा जो हिंदी है तो उसका संविधान में उसकी जो संवैधानिक स्थिति है वो क्या है। तो सबसे पहले अगर हम देख लेते हैं कि हिंदी भाषा जो है वो संविधान में कहाँ पर उसका प्रावधान किया गया है उसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, जो संविधान का जो भाग सत्रह है उसमें अनुच्छेद 343 से लेकर के 351 तक राजभाषा का संविधान में प्रावधान किया गया है। तो ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है ये प्रश्न कि राजभाषा हिंदी का जो प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है, तो यह है 343 से 351। अगर पूछा जाए कि संविधान के किस भाग में है तो भाग 17 में। क्लियर है दोस्तों। अगला आता है कि जो संविधान की अनुसूची है तो कौन सी अनुसूची है और उसमें कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है। अगर हम मान्यता प्राप्त आज के समय में बात करें तो आज के समय में 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है और इन 22 भाषाओं को आठवीं अनुसूची में जो है शामिल किया गया है। क्लियर है दोस्तों। लेकिन अगर हम बात करें कि हमारा जो मूल संविधान जब बना उस वक्त कितनी भाषाएं थी और कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त थी, तो उस वक्त थी 14 भाषाएं और 14 ही हमारे क्या थे, राज्य थे। क्लियर है दोस्तों। अब सवाल ये आता है कि जो 14 थी तो वो जो 8 हैं वो क्या एक साथ जुड़ी? नहीं, जो 8 जो हमारी भाषाएं और जुड़ी वो जुड़ी हैं अलग-अलग संविधान संशोधनों में। तो सबसे पहले जो एक भाषा जुड़ी वो जुड़ी सिंधी, और ये कब इसमें जोड़ा गया इसको, 21वें संविधान संशोधन के अंतर्गत। और 21वां संविधान संशोधन कब हुआ था? ये हुआ था 1967 या यूं कहें 1967 में। तो 1967 में एक भाषा जुड़ी और जिसका नाम था सिंधी। तो मिलकर ये हो गई अब 15। इसके बाद 50 वर्षों तक यही क्या 15 ही हमारी भाषाएं रही जो भारतीय भाषाएं थी मान्यता प्राप्त, है ना। तो 50 बाद वर्ष बाद उन्नीस सौ इकहत्तर सॉरी इकहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ वो कब हुआ, उन्नीस सौ बयानवे में। तो आप इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हैं। देखिए इकहत्तर प्लस इक्कीस कितना होता है, बयानवे होता है। और उन्नीस सौ बयानवे में ही संविधान जो ये इकहत्तरवां संशोधन हुआ, ठीक है, उसमें तीन भाषाएं जोड़ी गई। देखिए कौन कौन सी, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। तो ये जो तीन भाषाएं हैं इनको कब जोड़ा गया, इकहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। तो इसको याद करने का ट्रिक है, देखिए नमक, तो बहुत ये कॉमन सा ट्रिक है, सब लोग इसका ही इस्तेमाल करते हैं, नमक। तो न से मतलब है नेपाली, म से मतलब है मणिपुरी और क से मतलब है कोंकणी। तो ये जो तीन भाषाएं हैं ये कब आई, ये हुई इकहत्तरवें संविधान संशोधन में। क्लियर है दोस्तों? अगला आता है जो तीसरा संशोधन हुआ, देखिए इसमें भाषा संबंधी, वो है बयानवें संविधान संशोधन, जिसमें चार भाषाएं और जुड़ गईं और ये मिलकर हो गई बाईस। तो ये चार कौन कौन सी देखिए, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। तो इसको याद करने की भी एक ट्रिक है, देखिए बोडमस, कुछ लोग इसको बोडमास कहते हैं, कुछ बोडमस कहते हैं, तो बोडोमस भी कहते हैं कुछ, है ना। तो बोडोमस का क्या मतलब है, देखिए बोडो से है बो, बी ओ बो, तो बो से है बोडो, डी से डोगरी, एम से मैथिली और एस से संथाली। या आप हिंदी में भी कर सकते हैं, बो से बोडो, डो से डोगरी, म से मैथिली और स से संथाली। इस तरीके से भी इसको याद रखा जा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ये तो होगी हिंदी की जो संवैधानिक स्थिति है कि हिंदी का वर्णन किस से किस अनुच्छेद तक है, उसमें कितनी भाषाएं हैं, कि हिंदी का वर्णन किस संविधान के किस भाग में है और क्या इसमें संशोधन कब कब हुए हैं। तो ये तो बात हो गई हिंदी की स्थिति की। अब हम देख लेते हैं कि जो अनुच्छेद 343 से लेकर के 351 हैं उनमें क्या-क्या चीज़ें कही गई हैं। तो चलिए एक नज़र दौड़ाते हैं संविधान के भाषा संबंधी जो उपबंध हैं उन पर। ठीक है, सबसे पहले देखिए दोस्तों, केंद्र संबंधी या संघ संबंधी उपबंध है ना, ये 343 से 351 तक हैं। देखिए संविधान में हिंदी भाषा संबंधी जो उपबंध हैं वो कहाँ से हैं, 43 से 51 तक। अब हमने इसको चार भागों में विभाजित किया है, हालांकि ये नौ हैं लेकिन हमने क्या किया है, इनको चार भागों में विभाजित किया है। सबसे पहले आता है देखिए, जैसे बड़े पैमाने पर हम लेते हैं देश, उसके बाद लेते हैं हम प्रदेश, उसके बाद लेते हैं हम नीचे अन्य जो चीज़ें हैं प्रदेश के अंदर। तो ठीक वैसे ही हम भाषा के संबंध में भी ये चीज़ देखते हैं कि जो दो हमारे उपबंध हैं या दो अनुच्छेद जो हैं वो देखिए किसके संबंधी हैं, वो है संघ सरकार के, संघ या केंद्र संबंधी, है ना। उसके बाद जो अगले हैं देखिए वो है राज्य से संबंधित अनुच्छेद। तो ये कौन कौन से हैं, 345, 46 और 47। तो इसको याद इस तरीके से रख सकते हैं कि जैसे राज्यों की संख्या क्या है, अधिक है, देश एक है, उसके अंदर अनेक राज्य हैं, तो इसलिए सबसे ज़्यादा संख्या अनुच्छेदों की किसमें, राज्य संबंधी अनुच्छेदों में ही है। तो यह है 345, 46 और 47। क्लियर है दोस्तों। अगला है न्यायालय संबंधी। तो न्यायालय संबंधी दो हमारे क्या हैं, अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद 348, अनुच्छेद 349। ठीक है, तो कई बार एग्जाम में अगर इस तरीके से पूछा जाए कि राज्य या न्यायालय से संबंधी कोई बात कही गई हो, अगर आपके पास विकल्प हैं 348 या तीन सौ उनचास में से एक, तो आप उसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट न किए हुए 48 और उनचास में जो दिया होगा उसको ही कर लेंगे और ये आप इजीली कर सकते हैं। और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ये जो हमारे अनुच्छेद हैं इससे संबंधित प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला आता है देखिए अल्पसंख्यक व्यथा निवारण संबंधी अनुच्छेद, तो ये है अनुच्छेद 350 और इक्यावन। तो इस तरीके से चार भागों में इनको बांटा जा सकता है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं हम केंद्र या संघ संबंधी जो अनुच्छेद हैं 343 और 344। देख लेते हैं अनुच्छेद 343 में क्या है। अनुच्छेद 343 को देखिए तीन भागों में बांटा गया है। इसमें जो पहला भाग है वो कहता है कि देश की जो राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी और अंकों का जो रूप होगा वो अंतर्राष्ट्रीय होगा। अंकों का मतलब जो संख्याएं लिखी जाएंगी वो कैसे लिखी जाएंगी, अंतर्राष्ट्रीय रूप में ही लिखी जाएंगी। आज भी आप देखते होंगे कि जो हिंदी की संख्याएं होती हैं बहुत सारे लोगों को वो पता नहीं होती हैं, है ना। तो इसलिए क्या किया कि जो अंकों का, जो संख्याओं का रूप रखा वो कैसा रखा, वो अंतर्राष्ट्रीय ही रखा, या जिसको हम कहेंगे कि रोमन लिपि में ही जो संख्याएं लिखी जाए जाएंगी। ये प्रावधान कहाँ पर है, ये अनुच्छेद 343। और इसी के चलते देखिए जब संविधान में इसको मान्यता किसको, हिंदी को दी गई कि देश की राजभाषा क्या होगी, हिंदी होगी, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास। इसीलिए क्या मनाया जाता है उसको, हिंदी दिवस जो है 14 सितंबर को हर वर्ष मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला है देखिए दू-, दूसरा भाग है इसमें, वो ये कहता है कि संविधान लागू होने के 15 वर्षों तक राजभाषा अंग्रेजी ही रहेगी। तो ये किस में कही गई ये बात, ये है अनुच्छेद 343 से लेकर के, अ, उसका भाग 2 में। ठीक है, तो देखिए अंग्रेजी क्यों रहेगी, क्योंकि भारत में क्या था कि अंग्रेज़ों का राज था और इसलिए स्वाभाविक था कि भारत में जो है अंग्रेजी का प्रभाव अधिक था, इसलिए बहुत सारे लोग क्या थे उस वक्त अंग्रेजी भाषा का ही इस्तेमाल कर रहे थे जो शिक्षित वर्ग थे या पढ़ा लिखा तबका था। तो इसलिए जो 15 वर्षों तक क्या था कि वो भाषा कौन सी रहेगी, अंग्रेजी ही राजभाषा रहेगी। तीसरा था है संसद को कानून बनाने की शक्ति रहेगी। जो ये देखिए, ये संसद को कानून बनाने की शक्ति का क्या मतलब कि जो संसद है वो ये कानून बना सकती है कि हिंदी, ये जो हिंदी को ही राजभाषा का दर्जा देना है या फिर अंग्रेजी भाषा को ही कंटिन्यू करना है। ठीक है, तो ये शक्ति किसको दी गई, संसद को दी गई। और संसद को जब ये शक्ति प्रदान की गई तो उसी के चलते क्या हो गया कि हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी को 15 वर्षों तक तो रखा गया, लेकिन अंग्रेजी को भी सह जो हमारी राजभाषा है उसी के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा। और इसको, इसका वर्णन कहाँ पर मिलता है हमें, जो संसद को कानून बनाने की शक्ति, ये है अनुच्छेद 343 भाग 3। तो कई बार ज़्यादा डीपली पूछा जा सकता है कि अनुच्छेद 343 के भाग 3 में क्या बात कही गई है, तो हमें वो भी याद होनी चाहिए। तो ये था दोस्तों 343 अनुच्छेद। अब हम देख लेते हैं अनुच्छेद 344 क्या कहता है। अनुच्छेद 344 में आयोग का गठन किया गया। तो सबसे बड़ी बात इसमें क्या रखनी है याद कि आयोग का गठन किया गया, राजभाषा आयोग का। तो राजभाषा आयोग का गठन जब भी हम देखते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न तो यही बनता है कि राजभाषा आयोग का गठन किसके द्वारा किया गया, तो राष्ट्रपति के द्वारा किया गया। और कब किया गया, ये किया गया 7 जून 1955 को बीजी खेर की अध्यक्षता में। अगर हम बात करें बीजी खेर के पूरे नाम की तो इनका पूरा नाम क्या है, बाल गंगाधर खेर, ठीक है, तो ये इनका पूरा नाम है। ये कहता है कि ये जो आयोग बनाया गया ये राष्ट्रपति द्वारा, तो राष्ट्रपति उस वक्त थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, है ना, 1955 में, ठीक है। तो इस आयोग की जो समीक्षा है, देखिए प्रत्येक पांच वर्ष बाद कौन करता है, राष्ट्रपति करेगा, और दस वर्ष बाद कौन करता है इसकी समीक्षा, दस वर्ष बाद करेगा संसद। तो यह है अनुच्छेद 344 के अंतर्गत, ठीक है। कई बार प्रश्न इस तरीके से भी पूछा पूछा जा सकता है कि आयोग की समीक्षा राष्ट्रपति कितने वर्ष बाद करता है, पांच, सात, आठ या दस। तो आपका उत्तर होगा पांच वर्ष बाद। तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछ लिया जा सकता है, ठीक है दोस्तों। अब देख लेते हैं हम अनुच्छेद 345। जैसे मैंने पहले ही कहा था कि अनुच्छेद 345 जो है वो क्या है, वो राज्यों से संबंधित है, 45, 46 और सैंतालीस। तो इसमें क्या होता है देखिए कि जो प्रदेश है उसको अपनी प्रादेशिक भाषा चुनने का अधिकार है। देखिए ये प्रादेशिक भाषा चुनने का अधिकार क्या है, मान लीजिए किसी राज्य में जो है हिंदी का इस्तेमाल होता है, किसी में दूसरी अन्य भाषा का इस्तेमाल होता है। तो अगर राज्य ये चाहे कि मुझे अपने शासकीय कार्य में, अपने सरकारी कामकाज के भाषा को के रूप में उस भाषा को अपनाना है, तो उन्हें जो है उस भाषा को अपनाने का अधिकार है राज्यों को, ठीक है। तो यही ये कहता है 345वां अनुच्छेद। आप चाहें तो स्लाइड को रोक के इसको पढ़ भी सकते हैं। अब हम देख लेते हैं अनुच्छेद 346 क्या कहता है। देखिए अनुच्छेद 346 बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हमारे ये जो तीन आप देख रहे हैं बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है, क ख ग और श्रेणी के राज्य। तो क ख ग श्रेणी के राज्य क्या होते हैं ये हम बाद में पढ़ेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि 346 अनुच्छेद क्या कहता है। ये कहता है कि राज्यों का एक दूसरे से पत्राचार के लिए भाषा प्रयोग, कि जो राज्य एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, पत्र व्यवहार करेंगे, वो किस भाषा में करेंगे, इस बात का वर्णन कहां मिलता है हमें, अनुच्छेद 346 में, ठीक है। इसके संबंध में क्या किया गया था कि 1976 में एक अधिनियम बनाया गया था, Rajbhasha adhiniym. तो ये 1976 में बनाया गया था और इसके अंतर्गत राज्यों को तीन भागों में बांटा गया। कितने भागों में बांटा गया था? तीन भागों में बांटा गया था। तो देखिए तीन भाग कौन कौन से थे, एक था क श्रेणी के राज्य, दूसरा ख श्रेणी के राज्य और तीसरा ग श्रेणी के राज्य। देखिए क श्रेणी के राज्य क्या होते हैं, ऐसे राज्य जो अपना पत्र व्यवहार किसमें करते हैं, भेजे जाने वाले जो पत्र हैं वो हिंदी में और देवनागरी लिपि में भेजे जाएंगे, ठीक है, जो केंद्रीय कार्यालय से भेजे जाते हैं, है ना। जो भी पत्र केंद्रीय कार्यालय से भेजे जाएंगे कहाँ के लिए, राज्यों के लिए, वो किस भाषा में, हिंदी भाषा में ही भेजे जाएंगे। तो वो होते हैं क श्रेणी के राज्य, या कुछ लोग इनको क वर्ग के क्षेत्र भी कहते हैं, ठीक है। तो क श्रेणी के अंतर्गत कौन कौन से राज्य आते हैं, देखिए इसके लिए एक ट्रिक है। हम दिल्ली के राजा हिरनों संग विहार करते हैं, हम दिल्ली के राजा हिरनों संग विहार करते हैं। हम से मतलब देखिए क्या है, एच यू एम, एच से हो गया हिमाचल प्रदेश, यू से हो गया उत्तर प्रदेश, एम से हो गया मध्य प्रदेश। दिल्ली से दिल्ली, राजा से राजस्थान, हिरनों से हो गया हरियाणा और बिहार से हो गया बिहार।
क्लियर है दोस्तों? तो ये इसकी छोटी सी ट्रिक है, अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहें तो आप इसके ज़रिए भी याद कर सकते हैं इसको कि क श्रेणी के अंतर्गत ये ये राज्य आते हैं। फिर आता है ख श्रेणी के राज्य या ख वर्ग के क्षेत्र। तो देखिए ख श्रेणी के राज्य में क्या होता है, इसमें दोनों भाषाओं में, हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में क्या है, पत्र व्यवहार किया जा सकता है। ठीक है, ख श्रेणी के राज्यों के साथ। तो ख श्रेणी के अंतर्गत कौन से राज्य आते हैं, देखिए पंजाब, चंडीगढ़, गुजरात, महाराष्ट्र और अंडमान निकोबार। तो इसको याद करने की जो ट्रिक है, देखिए ये एक फनी जैसी ट्रिक है, इसको भी आप यूज कर सकते हैं। जैसे चड्डी निक्कर पहन के गुजराती पंजाबी बने महान, तो चड्डी से चंडीगढ़, निक्कर से अंडमान निकोबार, पहन के ऐसे ही है, और गुजराती से गुजराती, पंजाबी से पंजाबी, महान से मतलब है महाराष्ट्र। तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। अगला है गौ श्रेणी के राज्य। तो गौ श्रेणी के राज्य हैं मतलब जहां पर अंग्रेजी में ही पत्र व्यवहार किया जाए, वो आते हैं गौ श्रेणी के राज्य। और इसके अंतर्गत कौन से राज्य आते हैं, जो हमारे शेष राज्य व केंद्र शासित प्रदेश बच जाते हैं, वो आते हैं गौ श्रेणी के अंतर्गत। तो ये था अनुच्छेद 346। अब हम देख लेते हैं अनुच्छेद 347। देखिए अनुच्छेद 347 में क्या है कि जनता की अनुभाग में बोली जाने वाली भाषा का प्रयोग या राज्य की जनता द्वारा बोली जाने वाली भाषा को मान्यता। मतलब यहां पर क्या है कि लोगों को अगर उन्हें ऐसा लगता है कि एक अधिक संख्या में लोग पर्याप्त भाग में ये मांग करें कि उनके द्वारा जो बोली जाने वाली भाषा है उसको राज्य में दूसरी भाषा के रूप में मान्यता दी जाए, तो क्या करता है राष्ट्रपति उस राज्य में या उसके किसी भी भाग में शासकीय प्रयोजन के लिए उस भाषा को मान्यता देने का उपबंध कर सकता है। अगर मान लीजिए एक राज्य में कुछ लोग ये मांग करते हैं कि हमें इस भाषा का प्रयोग करना है और इसे मान्यता प्रदान की जाए, तो राष्ट्रपति जो है उनको वो स्वीकृति दे सकता है। तो ये कहाँ पर है, ये अनुच्छेद 347 में है वर्णित। ठीक है दोस्तों, अब हम देख लेते हैं अनुच्छेद 348 और अनुच्छेद 349। देखिए अनुच्छेद 348 जो है वो, जैसे कि हमने पहले ही कहा कि ये जो दो अनुच्छेद हैं ये है हमारे जो न्यायालय हैं उनसे संबंधित। ठीक है, तो ये ये कहते हैं कि न्यायालयों में जो सभी कार्यवाहियां होंगी वो किस में होंगी, वो अंग्रेजी भाषा में ही होंगी। ठीक है दोस्तों, कि जो न्यायालयों की भाषा होगी, जो जितनी भी कार्यवाही वहां पर होगी वो किस में होगी, अंग्रेजी में होगा। इसके साथ ही साथ जो संसद और विधानमंडल की होगी वो भी क्या भाषा होगी, वो भी अंग्रेजी भाषा ही होगी। ये 348 अनुच्छेद में है। और भाषा के कानून अधिनियमित करने संबंधी अनुच्छेद वो है अनुच्छेद 349। देखिए भाषा के कानून अधिनियम अधिनियमित करने संबंधी इसका क्या अभिप्राय है, इसका अभिप्राय ये है कि जितने भी कानून बनते हैं वो राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के <clears throat> बाद ही बनता है कोई भी कानून। तो इसमें क्या होता है इस अनुच्छेद में कि राज्य भाषा से संबंधित संसद यदि कोई विधेयक या संशोधन पुनर्स्थापित या प्रस्तावित करना चाहे तो क्या होता है कि राष्ट्रपति की मंजूरी लेनी पड़ेगी और राष्ट्रपति जो आयोग है उसको सिफारिशों और उन सिफारिशों को गठित रिपोर्ट पर विचार करने के बाद ही अपनी मंजूरी देगा या नहीं देगा। ये है अनुच्छेद तीन सौ उनचास। क्लियर है दोस्तों? अब हम देख लेते हैं अनुच्छेद 350 और 351। ये आखिरी के हैं, जैसे हमने पहले कहा था कि अल्पसंख्यकों से संबंधित ये हैं। अल्पसंख्यक कैसे? जो भाषाई आधार पर अल्पसंख्यक हो। तो ये कहता है कि व्यथा निवारण हेतु अभ्यावेदन में किसी भी भाषा का प्रयोग। मान लीजिए कोई भी व्यक्ति अगर केंद्र या राज्य के सरकार के किसी भी अधिकारी के पास अपनी कोई समस्या लेकर जाता है तो वो किसी भी भाषा में किसी भी भाषा का प्रयोग, चाहे हिंदी, अंग्रेजी या फिर अपनी क्षेत्रीय भाषा, उसका प्रयोग करने में वो क्या है, एक तरीके से स्वतंत्र है, उसे हक है अपनी ही भाषा में बात करने का। क्लियर है दोस्तों? तो ये है अनुच्छेद 350। फिर आगे कहा गया है कि अनुच्छेद 350 को कितने दो भागों में या इस तरीके से बांटा गया है। देखिए, पहला जैसे अल्पसंख्यक वर्ग को मातृभाषा में शिक्षा प्राथमिक स्तर पर, ठीक है, अल्पसंख्यक वर्ग के जो प्रत्येक बच्चे हैं उनको जो शिक्षा किसमें दी जाए, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में ही दी जाए। हालांकि जो हमारी अब नई शिक्षा नीति के तहत भी ये चीज़ कहीं ना कहीं है उसमें कि अब जो है भाषा किसमें पहले प्रारंभ में मातृभाषा में ही दी जाएगी। दूसरा है देखिए अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी की नियुक्ति। तो विशेष अधिकारी किस की नियुक्ति कैसे की जाती है? कोई एक अधिकारी इस तरीके से राष्ट्रपति एक विशेष अधिकारी नियुक्त करेगा। कौन करता है उसको? राष्ट्रपति। और ये अधिकारी क्या करेगा कि जो भाषाई आधार पर जो अल्पसंख्यक हैं उनके हितों की रक्षा के लिए वो उपाय करेगा और उन उसके बाद वो क्या करेगा कि राष्ट्रपति को आगे रिपोर्ट देगा कि ये चीज़ है। राष्ट्रपति से संसद में रखवाएगा और संबंधित राज्यों की सरकारों को भिजवाएगा कि ऐसा ऐसा है। ठीक है दोस्तों, तो ये है अनुच्छेद 350। अब आता है कि जो अनुच्छेद 351 क्या है। तो अनुच्छेद 351 सिंपल और साधारण सा है कि इसमें हिंदी के विकास के निर्देश दिए गए हैं, जिसमें यह कहा गया कि संघ का या सरकार का यह कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा का क्या करे, प्रसार करे। ठीक है, तो ये है अनुच्छेद 351। तो ये तो हो गया दोस्तों अनुच्छेद 343 से लेकर के अनुच्छेद 351 तक। लेकिन इसके अलावा जो दो और अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद तीन एक सौ बीस और अनुच्छेद 210, तो इसमें जो वर्णन मिलता है इनको भी जरूरी है कि राजभाषा का इसमें भी क्या है, प्रावधान है। इसमें कि संसद में प्रयोग की जाने वाली जो भाषा है वो कहाँ पर होती है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है, 120वें अनुच्छेद के अंतर्गत। ठीक है, तो संसद में कोई भी जैसे जो इसमें क्या कहा गया है कि संसद का जो कार्य है हिंदी या अंग्रेजी में किया जाएगा, ये बात कहाँ पर है? अनुच्छेद 120 में। फिर दूसरा आता है कि अनुच्छेद जो 210 है ये कहता है कि राज्य की जो विधानसभाएं हैं वहां में प्रयोग की जाने वाली भाषा, तो ये है अनुच्छेद 210। क्लियर है दोस्तों? तो ये था आज का हमारा विषय हिंदी भाषा की संवैधानिक स्थिति। I hope आप लोगों को अच्छे से समझ आ, आ गया होगा कि किस अनुच्छेद में कौन सी बात कही गई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया, जय हिंद।